अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जो कोर्स आज हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है General Methods of Teaching. इस कोर्स में आप डिफरेंट मेथडोलॉजीज़ पढ़ेंगे, टेक्निक्स पढ़ेंगे टीचिंग के हवाले से और इन मेथड्स और टेक्निक्स को अप्लाई या इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे क्लासरूम एनवायरनमेंट पे। हमारा फर्स्ट यूनिट है इंट्रोडक्शन टू टीचिंग। इस यूनिट के कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो ये हैं कि आप बेहतर और क्लियर तरीके से टीचिंग के कॉन्सेप्ट को समझ सकें और इफ़ेक्टिव टीचिंग की क्वालिटीज़ और फ़ीचर्स को सही तौर पर एनालाइज कर सकें, क्योंकि बेसिकली टीचिंग और इफ़ेक्टिव टीचिंग में फ़र्क होता है। टीचिंग का मतलब नॉलेज को डिलीवर करना होता है, जबकि इफ़ेक्टिव टीचिंग एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है जिसमें वो तरीक़ेकार आ जाते हैं जिनके थ्रू आप नॉलेज डिलीवर कर रहे हैं। बेहतर से बेहतर मेथड्स और टेक्निक्स यूज़ करके जब आप नॉलेज डिलीवर करते हैं तो वो इफ़ेक्टिव टीचिंग कहलाता है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं टीचिंग की डेफिनेशन से, ताकि आप अंडरस्टैंड कर सकें कि टीचिंग एक्चुअली है क्या। Teaching is basically an art. The teacher keeps in mind the prior knowledge of the students. Teaching positively influences the way students think, act and feel. जी तो टीचिंग एक आर्ट है जिसको हर बंदा परफॉर्म नहीं कर सकता। आपको टीचर्स तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन इफ़ेक्टिव टीचर्स जिससे आपकी पर्सनैलिटी में चेंज आ सके, जो आपकी सोच को बदल सके, जो आपकी करेक्टर बिल्डिंग कर सके, ऐसा टीचर आपको बहुत कम ही मिलता है। तो इसीलिए टीचिंग एक आर्ट है जिसे हर बंदा परफॉर्म नहीं कर सकता। और टीचर के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उसके स्टूडेंट्स का प्रायर नॉलेज क्या है, वो पहले से क्या जानता है, कितना जानता है। आप जो भी टॉपिक या सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि आपके स्टूडेंट का बैकग्राउंड नॉलेज क्या है, वो पहले से क्या जानता है उस टॉपिक के बारे में या उस सब्जेक्ट के बारे में। और आपकी टीचिंग ऐसी होनी चाहिए जो आपके स्टूडेंट की सोच, उसके एक्ट्स, उसकी जो फीलिंग है, उसके ओवरऑल बिहेवियर में चेंज ला सके, पॉजिटिव चेंज, ठीक है। तो पॉजिटिव वे में मुतासिर कर सके आपकी टीचिंग उस स्टूडेंट के बिहेवियर को। जैसे कि आप जब स्टूडेंट होते हैं और किसी टीचर की टीचिंग आपको मुतासिर करती है और फिर जब आप टीचर बनते हैं तो आप अपनी टीचिंग मेथड्स को उन टीचर्स के मेथड्स के की तरह फॉलो करते हैं। आपकी टीचिंग में, आपके एक्ट्स में उन टीचर की झलक होती है जिनकी टीचिंग से आप मुतासिर होते हैं। इसको कहते हैं पॉजिटिव इन्फ्लुएंस, ठीक है। सो इस तरह का इन्फ्लुएंस आपने स्टूडेंट के ऊपर कोशिश करनी है कि आप छोड़ें। अच्छा, यहाँ पर सेकंड बुलेट पॉइंट हमारे पास है, the teachers provide sufficient opportunities in the classroom for students to practice and apply what they are learning and give improvement oriented feedback.
टीचर्स क्लास में डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं ताकि स्टूडेंट्स जो लर्न कर रहे हैं उसको अप्लाई कर सकें, प्रैक्टिस कर सकें। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप जो भी टीच कर रहे हैं उसको आप रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ समझाएं और आप उनसे फ़ीडबैक भी लें कि आपने जो भी टीच किया है वो उनको कैसा समझ आया, और आप भी उनको फ़ीडबैक दें कि उनका बिहेवियर ओवरऑल पूरी क्लास में टूवर्ड्स लर्निंग कैसा रहा। ठीक है। अच्छा, इधर अब हम एक और डेफिनेशन अगर देखें टीचिंग की, the teacher provides assistance to enable the students to engage in learning activities productively. तो टीचिंग का जो प्रोसेस होता है बेसिकली उसमें टीचर अपने स्टूडेंट को उस लेवल पे लेके चलता है जब उसको कुछ भी नहीं पता होता, यानी कि जो इनिशियल लेवल होता है ना, जब स्टूडेंट को कुछ भी नहीं पता होता, टीचर उसको उस लेवल से लेकर चलता है और उस लेवल तक लेकर जाता है जब वो न्यू Concepts को समझने लगते हैं। तो एक इफ़ेक्टिव टीचर वो होता है जो एक ऐसा लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करे जिसमें स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट ले सकें लर्निंग में, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ वो पढ़ सकें। अच्छा, एक टीचर के फाइव मेजर रोल्स होते हैं, as a subject matter expert, as a pedagogical expert, as an expert communicator, as a student centered mentor, as a systematic and continual assess. तो जो फर्स्ट रोल है कि टीचर को सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट होना चाहिए, यानी कि उसके अंदर एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए कि जो भी सब्जेक्ट वो पढ़ा रहा है उसे पढ़ाने की काबिलियत होनी चाहिए उसके अंदर। मतलब कि कोई भी स्टूडेंट जब भी कोई क्वेश्चन पूछे कंटेंट से रिलेटेड तो वो उस क्वेश्चन को आंसर कर सके, उस स्टूडेंट को समझा सके, ठीक है। और इसके बाद जो सेकंड रोल है वो ये है कि as a pedagogical expert. Pedagogical expert मतलब कि आपकी क्या मेथडोलॉजी है कि आप अपने कंटेंट को किस तरह से स्टूडेंट तक पहुंचाएंगे, और ऑब्वियसली आपका कोई एक मेथड यूज़ आप नहीं करेंगे, आपको डिफरेंट मेथड्स पता होने चाहिए, डिफरेंट टेक्निक्स आपको आनी चाहिए, आपको पेडागॉजिकल स्किल्स के बारे में पता होना चाहिए कि आप किन टेक्निक से स्टूडेंट तक नॉलेज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और ये जो पेडागॉजिकल वर्ड है इसमें पेडा का मतलब होता है चाइल्ड और गॉजी का मतलब होता है art and science of teaching. तो pedagogy is the art and science of teaching children. और एक effective teacher different strategies use करता है, क्योंकि कोई एक स्ट्रेटजी नहीं है, क्यों या आप ये नहीं कह सकते कि कोई एक यूनिवर्सल अप्रोच है आप उसी को फॉलो करेंगे तो आप उस पर पढ़ाएंगे, या ऐसी कोई अप्रोच नहीं है कि जो सब स्टूडेंट्स पे आप अप्लाई कर सकें, जो सब स्टूडेंट पे सूट करे। इसीलिए डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ जो कि डिफरेंट सिचुएशंस में डिफरेंट स्टूडेंट्स पे आप अप्लाई कर सकें, ये इफ़ेक्टिव टीचर का काम होता है कि उसको डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ पता हों। इसके बाद थर्ड रोल ये है कि as an excellent communicator.
एक टीचर को बेहतरीन कम्युनिकेटर होना चाहिए स्टूडेंट्स के साथ। ये नहीं होना चाहिए कि स्टूडेंट आपसे कोई भी डिस्कशन कर रहा है तो आप उसको नेगेटिव वे में रिस्पॉन्ड करें, ठीक है, या आप टॉन्टिंग वे में रिस्पॉन्ड करें। आपको चाहिए कि आप स्टूडेंट की सेल्फ़ रिस्पेक्ट का भी ख़याल रखें, ठीक है। So as an excellent communicator आपको एक्ट करना चाहिए। फिर फोर्थ रोल है as a student centred mentor. अच्छा, इसका मीनिंग ये है कि स्टूडेंट ख़ुद परफॉर्म करके सीखे। यहाँ पर स्टूडेंट सेंटर्ड का मतलब ये है कि स्टूडेंट डोमिनेंट होना चाहिए और टीचर का रोल जस्ट एक फैसिलिटेटर का होना चाहिए। हर काम स्टूडेंट ख़ुद करेगा, ठीक है, और टीचर सिर्फ उसको फैसिलिटेट करेगा, उसको बूस्टअप करेगा, उसकी हेल्प करेगा, उसको मोटिवेट करेगा, ठीक है, उसको ऐसा लर्निंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करके देगा जो उसकी लर्निंग में हेल्प करेगा। और इसके बाद फिफ्थ रोल है as a systematic and continual assessor. Teacher का रोल है कि वो स्टूडेंट को ऑब्ज़र्व करे, uh, उसको असेस करे, ठीक है, कि वो किस तरह परफॉर्म कर रहा है क्लास रूम इन्वायरमेंट में, उसका बिहेवियर कैसा है, उसका नॉलेज, उसका बैकग्राउंड नॉलेज, इन सब चीज़ों को असेस करना, स्टूडेंट की अटेंटिवनेस को देखना, ठीक है, उसको ऑब्ज़र्व करके, ये सब टीचर का काम होता है। तो ये आ, कुछ रोल्स थे टीचर के। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं वाइगॉट्स्की's व्यूज़ ऑफ टीचिंग। अब अगर हम बात करें वाइगॉट्स्की's व्यूज़ ऑफ टीचिंग के हवाले से, तो वाइगॉट्स्की's ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे थ्योरी दी थी। ये एक रशियन साइकोलॉजिस्ट था और थर्टी सेवन ईयर्स की एज में इनकी डेथ भी हो गई थी। तो बेसिकली इन्होंने एक टर्म इंट्रोड्यूस करवाई थी जो कि है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ठीक है। So zone of proximal development का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर स्टूडेंट को कोई काम बिल्कुल भी नहीं आता, फिर भी वो किसी बड़े की मदद से वो काम कर सकता है, ठीक है। जो काम बिल्कुल भी नहीं आता स्टूडेंट को, वो किसी बड़े की मदद से वो काम अंजाम दे सकता है। बेसिकली कहा जाता है कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट एक गैप है या डिस्टेंस है, स्टूडेंट जो काम किसी की मदद के बगैर कर सकता है और स्टूडेंट जो काम किसी बड़े की मदद के बगैर नहीं कर सकता, इन दो चीज़ों के दरमियान जो गैप है, जो डिस्टेंस है, उसको जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं बेसिकली। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक चाइल्ड जब टू व्हील्स वाली साइकिल चलाना नहीं जानता तो उसके पेरेंट्स उसको डायरेक्ट अकेला नहीं बिठाएंगे कभी भी कि जाओ तुम साइकिल चलाओ, बल्कि उसके जो वालिदैन हैं, उसके जो पेरेंट्स हैं, वो उसको साइकिल पर बिठाएंगे और ख़ुद साइकिल को बैलेंस करना सिखाएंगे, ठीक है। वो उसको सपोर्ट देंगे, वो ख़ुद हैंडल पकड़ कर उसको बैलेंसिंग सिखाएंगे। और जब वो सीख जाएगा, जब वो सीखने लगेगा तब वो उसको अकेले चलाने देंगे, ठीक है। तो जब तक वो नहीं सीखता उसके पेरेंट्स उसको वो सिखाएंगे। तो इस किस्म की हेल्प जो बड़े करते हैं उसको जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं। और इस जोन में हेल्प की इंटेंसिटी चेंज होती रहती है। शुरू में ज़्यादा हेल्प रिक्वायर्ड होती है जब बच्चे को कुछ नहीं आता, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब लर्निंग होती जाती है तो हेल्प भी कम रिक्वायर्ड होती है। और फिर एक स्टेज ऐसा आ जाता है कि बच्चा ख़ुद एक्सपर्ट हो जाता है और उसको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं रहती। अच्छा, अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वो है कि स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को आप किस तरह से असिस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सेवन मीन्स हैं, सात तरीके हैं। <clears throat> Modelling, feeding back, contingency managing, directing, questioning, explaining और टास्क स्ट्रक्चरिंग। सो सबसे पहले अगर हम बात करें मॉडलिंग की, तो मॉडलिंग का मतलब होता है कि टीचर का behaviour as a model act करता है स्टूडेंट के लिए। टीचर किस तरह से कोई काम करता है, किस तरह से बोलता है, चलता है, आपकी क्यूरीज को किस तरह से वो रिस्पॉन्ड करता है, ये सब बातें स्टूडेंट को याद रहती हैं और एक स्टैंडर्ड बन जाता है स्टूडेंट के लिए और वो वैसे ही फिर परफॉर्म करता है। इसके बाद अगर हम बात करें फीडिंग बैक की, तो टीचर का काम है कि वो स्टूडेंट्स को फीडबैक दे कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही। इस तरीके से जो स्टूडेंट्स हैं उनको पता लगेगा कि उन्होंने कैसा परफॉर्म किया है या कितना लर्न किया है, और वो कंपेयर भी कर सकेंगे अपनी परफॉर्मेंस को एक स्टैंडर्ड जो सेट हुआ हुआ है उसके साथ या बाकी स्टूडेंट्स के साथ। सो, इससे उनको सेल्फ़ करेक्शन का भी मौका मिलेगा और वो अपनी परफॉर्मेंस को मज़ीद बेहतर भी बना सकेंगे। इसके बाद हमारे पास जो पॉइंट आ जाता है वो है कॉन्टिजेंसी मैनेजिंग। इसमें टीचर स्टूडेंट की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए रिवॉर्ड्स और पनिशमेंट्स देता है ताकि वो अपने बिहेवियर को बेहतर बनाएं और नेगेटिव बिहेवियर को अवॉइड करें। तो अगर स्टूडेंट की परफॉर्मेंस अच्छी है तो उसको रिवॉर्ड मिलने से वो मोटिवेट होगा। रिवॉर्ड ये भी हो सकता है कि आप उसे उसके लिए क्लैपिंग करवा दें पूरी क्लास में, ठीक है, तो इससे भी वो मोटिवेट हो जाएगा। और अगर किसी स्टूडेंट का बिहेवियर बहुत नेगेटिव है तो आप इसको पनिश करें, ठीक है, आप उसको कोई एडिशनल वर्क असाइन कर दें या उससे कहें कि आप बोर्ड पे आएँ और कोई टॉपिक एक्सप्लेन करें, तो ये उसके लिए एक पनिशमेंट होगी और ये प्रोडक्टिव पनिशमेंट होगी, यानी कि इससे उसको बेहतरी की तरफ जाने का मौका मिलेगा। अच्छा, इसके बाद हमारे पास आ जाता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग यानी कि टीचर इंस्ट्रक्शंस दे स्टूडेंट्स को कि उन्होंने क्या करना है और कैसे करना है। इस तरह स्टूडेंट्स को क्लियरली पता होगा कि हम सही वे में लर्न कर रहे हैं या नहीं, ठीक है। और इसके बाद है जी क्वेश्चनिंग। टीचर को चाहिए कि स्टूडेंट से क्वेश्चनिंग करे, ख़ासकर उस स्टूडेंट से जो अटेंटिव नहीं है। इस तरह एक प्रेशर बिल्ड होगा स्टूडेंट पे और वो अटेंटिवली जो है वो स्टडी करेगा, इंटरेस्ट लेकर पढ़ेगा।
इसके बाद हमारे पास आ जाता है एक्सप्लेनिंग। टीचर जो है वो डिफरेंट टॉपिक्स और Concepts को एक्सप्लेन करता है। इस तरह से स्टूडेंट्स की जो परसेप्शंस हैं वो बिल्ड होती हैं किसी भी कॉन्सेप्ट के बारे में और वो बहुत कुछ लर्न करता है। तो explaining is another assistance by teacher. इसके बाद हमारे पास आ जाता है टास्क स्ट्रक्चरिंग। तो बेसिकली टीचर मुख्तलिफ़ टास्क असाइन करता है स्टूडेंट्स को, uh, लेकिन पहले वो टास्क को प्रॉपरली और क्लियरली डिफ़ाइन करता है और डिस्क्राइब करता है ताकि स्टूडेंट को क्लियर क्लियरली पता हो कि उसने uh, करना क्या है। साथ ही साथ अगर कोई ग्रुप टास्क वो असाइन कर रहा है टीचर तो वो उसको डिवाइड भी करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को डिवाइड भी करता है। तो टास्क स्ट्रक्चरिंग भी एक असिस्टेंस है बाय टीचर फॉर स्टूडेंट। अच्छा, अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वो है the concept of effective teaching. अब हम देखेंगे कि अफेक्टिव टीचिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ से निकला था। तो ऑगस्टाइन ने एक स्टेटमेंट दी थी 1992 में that I learn not from those who taught me but from those who talked with me. मैंने उनसे नहीं सीखा जो मुझे टीच करते हैं, बल्कि मैंने उनसे सीखा है जो मेरे से बात करते हैं। तो अब जिस तरह से टेक्नोलॉजी में चेंज आ रहा है, बच्चों की मेंटेलिटी भी बहुत चेंज हुई है, साथ ही साथ जो टीचिंग स्किल्स हैं उनमें भी बहुत चेंज आ गया है। तो वक्त के साथ साथ टीचिंग बहुत एडवांस होती जा रही है। अब स्टूडेंट सिर्फ टीचिंग से नहीं सीखता, बल्कि टीचर स्टूडेंट को एक पॉजिटिव इंटरेक्शन, डिस्कशन और टीचर की रिस्पॉन्सिवनेस ज़्यादा इफ़ेक्टिवली स्टूडेंट को लर्न करने में हेल्प करती है। जैसे कि 1998 में अल्यूकिन ने स्टेटमेंट दी थी कि teachers are the persons who can bring a difference in educational practices. ये यही बात है कि टीचर अपनी टीचिंग टेक्निक्स और मेथड्स को चेंज करते हैं according to needs of the time and the requirements of the students. इसके बाद हमारे पास जो टॉपिक आ जाता है वो है various aspects of effective teaching. ये बहुत ही सिंपल हैं जो कि हम काफ़ी डिस्कस भी कर चुके हैं। ये एस्पेक्ट्स मैं वन बाय वन रीड करती हूँ। इफ़ेक्टिवली मैनेजिंग अ क्लासरूम, कि टीचर को क्लासरूम इन्वायरमेंट को मैनेज करना आना चाहिए। Starting each class with a clear objective, यानी कि वह at the start of the lecture बताए कि बेसिकली आज के लेक्चर में स्टूडेंट्स क्या लर्न करेंगे, ठीक है। फिर engaging students with questioning strategies, यानी कि स्टूडेंट्स को अटेंटिव रखने के लिए पूरे लेक्चर में uh, उनका इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए क्वेश्चनिंग uh, करता रहे बीच बीच में। इसके बाद है जी consolidating the lesson at the end of a period, तो यानी कि जब लेक्चर एंड हो रहा हो तो वो पूरा जो भी उन्होंने आज की क्लास में पढ़ा है, आज के लेक्चर में पढ़ा है, उसको उसकी एक समरी जो है वो दे, यानी कि एक कंसोलिडेट कर दे, एक ओवरव्यू उसका दे दे। और diagnosing common student errors and correcting them that can be systematically measured by observing classrooms and by asking students. तो इसमें यह है कि स्टूडेंट्स की जो गलतियां हैं, उनके एरर्स हैं, आप उनको डायग्नोस करें, ठीक है, और उनको करेक्ट करें, ठीक है। तो ये किस तरह से होगा कि आप स्टूडेंट्स को ऑब्ज़र्व करते रहें। और इसी हवाले से बलगर एंड मोहर ने 2002 में टू फॉर्म्स बताई थी जिनके बगैर टीचिंग की इफ़ेक्टिवनेस पॉसिबल नहीं है, यानी कि इफ़ेक्टिव टीचिंग डिपेंड करती है इन दो फॉर्म्स पर। Number one is subject matter knowledge, number two is teaching pedagogical ability. यानी कि आपको अपने सब्जेक्ट मैटर पर ग्रिप होनी चाहिए, आपको नॉलेज होना चाहिए कि आपके सब्जेक्ट का, साथ ही साथ आप में वो स्किल्स और एबिलिटीज़ भी होनी चाहिए जिनसे आप उस नॉलेज को डिलीवर कर सकें। जी, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्रिंसिपल्स ऑफ इफ़ेक्टिव टीचिंग। तो बेसिकली फोर प्रिंसिपल्स हैं इफ़ेक्टिव टीचिंग के, outcomes, clarity, engagement, enthusiasm. So outcomes में आ जाता है कि let students know where they are going and why. मतलब आप जो भी पढ़ा रहे हैं आप पहले स्टूडेंट्स को ऑब्जेक्टिव बताएंगे कि वो क्या अचीव करेंगे uh, ये पढ़ के, या क्या टारगेट है ये पढ़ने का। बेसिकली क्लियर गोल आपने डिफ़ाइन करना है, ठीक है। और जो सेकंड प्रिंसिपल है वो है क्लैरिटी, यानी कि आप जो भी टीच कर रहे हैं कॉन्सेप्ट स्टूडेंट को वो बहुत क्लियर और सिंपल होना चाहिए। आपकी लैंग्वेज, वो टर्म्स जो आप यूज़ कर रहे हैं स्टूडेंट को कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, और स्टूडेंट को उनका मतलब पता होना चाहिए और चीज़ों को रिलेट करके समझाएं ताकि वो इजीली अंडरस्टैंड कर सके क्लियरली। इसके बाद जो थर्ड प्रिंसिपल है वो है इंगेजमेंट। अगर आप क्लास में कोई एक्टिविटी करवाना चाह रहे हैं तो उससे पहले आप बहुत लंबा लेक्चर ना दें, जस्ट मैक्सिमम आप थर्टी मिनट्स का लेक्चर दें। तो जो आप उनको समझाना चाह रहे हैं ना, बेसिकली जो आप उनको सिखाना चाह रहे हैं वो उनको एक्टिविटी के थ्रू ही समझने दें, तो वो ज़्यादा बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। आप उस एक्टिविटी से पहले बहुत लंबा जो है वो लेक्चर को ना लेकर चलें। नेक्स्ट हमारा प्रिंसिपल है enthusiasm. If you hate to teach it, your students will hate to learn it. यानी कि अगर आपका दिल नहीं कर रहा पढ़ाने का तो यकीनन आपके स्टूडेंट का भी दिल नहीं करेगा पढ़ने का। तो इसीलिए टीचर को अपना मोटिवेशन लेवल हाई रखना चाहिए ताकि वो स्टूडेंट को भी पढ़ने के लिए मोटिवेट कर सके। ओके, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है अप्रोचेस टू टीचिंग इफेक्टिवनेस। तीन तरह की बेसिकली अप्रोचेस हैं टीचिंग इफेक्टिवनेस की, वो हैं style view, outcomes and inquiry. Style view यानी कि टीचर्स कैसे टीच करते हैं, हाउ टीचर्स टीच, टीचर पढ़ाता कैसे है, ठीक है, इसको आप स्टाइल व्यू अप्रोच कहते हैं। फिर आउटकम अप्रोच ये है कि स्टूडेंट का रिज़ल्ट क्या आ रहा है, और रिज़ल्ट बेसिकली सडन रिज़ल्ट की बात हो रही है कि जैसे ही टीचर ने टीच किया उसी टाइम स्टूडेंट ने कितना लर्न किया। और फिर थर्ड जो अप्रोच है वो है इंक्वायरी अप्रोच। ये पहली दो अप्रोचेस का कॉम्बिनेशन है, यानी कि स्टाइल व्यू अप्रोच और जो आउटकम अप्रोच है उसका कॉम्बिनेशन है इंक्वायरी अप्रोच। तो टीचर इंक्वायरी करेगा कि किस तरह उसने पढ़ाया और उस तरह पढ़ाने के बाद स्टूडेंट ने कितना लर्न किया, कि किसी भी टेस्ट के थ्रू या वर्बल क्वेश्चनिंग के थ्रू वो इंक्वायर कर सकता है। इसके बाद जो लास्ट टॉपिक है हमारे आज के लेक्चर का वो है फैक्टर्स ऑफ इफेक्टिव टीचिंग। तो बेसिकली ये बहुत ही सिंपल है और जितना आज हमने लर्न किया है तो हमें ये बहुत ही ईजिली समझ भी आ जाएंगे। तो जो फर्स्ट बुलेट पॉइंट हमारे पास है वो है teachers knowledge, enthusiasm and responsibility for learning, यानी कि टीचर का कितना नॉलेज है और वो कितना मोटिवेटेड है टीच करने के लिए, और वो कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि जी हाँ मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरे स्टूडेंट्स लर्न करें। तो ये एक मेन फैक्टर है कि जो टीचिंग है वो अफेक्टिव होगी। सेकंड फैक्टर है classroom activities that encourage learning, यानी कि क्लासरूम में ऐसी एक्टिविटीज़ कराई जाएं, कंपटीशन एक क्रिएट किया जाए, ऐसा ऐसी असाइनमेंट्स दी जाएं कि लर्निंग को इंकरेजमेंट मिले। इसके बाद है assessment activities that encourage learning through experience, यानी कि जैसे हमने पहले भी पढ़ा था कि टीचर जो है वो ऑब्ज़र्व करता है अपने स्टूडेंट को और उनको असेस करता है, ठीक है, उनके ओवरऑल हर पहलू को जो है वो टीचर असेस करता है, तो इस तरह से उनकी लर्निंग को इंकरेजमेंट मिलेगी। फिर है जी effective feedback that establishes the learning process in the classroom, यानी कि जो फीडबैक का प्रोसेस है ना वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस है कि हर किसी को पता लगता है कि जी वो कितना सीख रहा है, या स्टूडेंट को पता लगता है वो कितना सीख रहा है, टीचर को पता लगता है कि वो कितना सिखा पा रहा है। तो इफ़ेक्टिव फीडबैक का जो प्रोसेस है उससे भी जो लर्निंग प्रोसेस है क्लासरूम में उसको इन्हांसमेंट मिलती है। इसके बाद हमारे पास आ जाता है effective interaction between the teacher and the students, creating an environment that respects, encourages and stimulates learning through experience. तो वो जो इंटरेक्शन, हम पहले भी ये बात पढ़ चुके हैं कि जो interaction between teacher and student होती है वो एक बहुत ही अहम किरदार अदा करती है कि अगर स्टूडेंट भी कोई बात पूछ रहा है, कोई क्वेश्चन कर रहा है, कोई उसकी क्यूरी है, तो टीचर उससे किस तरह से इंटरेक्ट कर रहा है, उसको किस तरह से रिस्पॉन्स कर रहा है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक फैक्टर है इफ़ेक्टिव टीचिंग का।
जी तो स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर हम यहीं पर वाइंड अप कर रहे हैं। उम्मीद है आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझने में आसानी हुई होगी और अगर आपको वाकई ये लेक्चर समझ आ रहे हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।